जन्जी बे जन्जी बे बुला, बुला सारे गाउन वालों को, सारी माली को सरकार भावी चानी सरकार और जार तुलेखा, मुझसे गबराने की जरूरत नहीं, हम दर्द रुमें तुम्हारा बात हो गई इस मजलूम की दिल जोई, बस करें आजाओ बीपी सरकार, वो खैर तो है, कौनसी आफद आगी जो बावली काये की तरह भागे फिर रही है कुट्ते तो नहीं लगे पीछे तेरे जी वो, सुल्तान सरकार आगए मैं नीचे जा रही हूँ, आप भी जल्दी से आ जाए चल्द भाई जी कहा है जी वो, जुलैखा बीबी के सराने बैठें उनकी खिदमत कर रहे है कहा भी था कि दफा मार्योस पेहया को कि मैं अगर लगता है कोई चांड चड़ा करें दिए बैठें चलो कि अ नेरा है नेरा नेरा अब क्या होगिया भागा भी कर पटागा बजा गया इन्थ वकत मैं आई उस वकत तो सारी खैसला थी ऐसा क्या होगिया भागा जो तेरी सांस चड़ गई अब मुझसे बातें ना करो, अपना अपना काम करो, बस बता ना मासी क्या हुआ, मेरे पेट में मरो और उठ रहे अब अब बता भी दे, तुझे रब का वास्ता बता भी दे मारी की बीबी सी, अब को ताजी खबर निकाल भी दे ये मिलक जवेद है ना, जुलेखां से निकाल करके ही रहेगा आते ही उसके गोड़े से लगके बैठ गया हाओ है, ये क्या कह रिये भागा चन्नती भी अब क्या करेगी? मुझे क्या पता क्या करेगी, प्राधा डाल के देग अधेर है अधेर साम्जजजजब करेगी, को अधेर आव अलेकुम असलाम कब आए? अजी मैं कल शाम को आ गया ता लेकिन वो आपकी गहर मजूदकी में क्यो कुछ देखा वो क्या बापर शुपकन को का बता देना जावेद भाई शर्मा क्यो रहे हैं दरसल चाचा सरकार इन्हें आपके बगेर मारी बहुत सुनी लग रही थी कह रहे थी कि बस मैं वापस जाने लगाओं चाचा सरकार के बगेर यहां मेरा दिल नहीं लगता बड़ी मुश्किल से रोका है ने अजे ज़र सरकार के वज़ा से रोक रही है अना तो जारेंग थी लेकिन तो बड़ी मुश्किल अब हमारी बहन को यहां वापस मारी में दिल नहीं लगता उसके बाहर है जी ज़र सरकार जरूर्ट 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 कहा है व लड़की? वो बाभा जान अपने कमरे में होगी? खाना खाने तो उसको बुर्वाना बात कनी है मुझा जी एच निशादो अब क्या होगा? सरकार देखेंगे तो पूछेंगे निए उसका पत्ती से उसका सारा चहरा तो जखमों से भरावा है यह चोटे कैसे लगी? यह जखम कहां से आये? क्या ख्याले तेरा? वो तो हट से बता देगे सरकार को देखा नहीं था करकार को उसने कितनी आवाजे दी थी है रबा मैं तो इस बात से परेशान हूँ कि अगर सरकार ने हमसे पूछ लिया तो क्या बोलेंगे हम लोग? ने मासी तुई बता क्या बोलेंगे हम लोग? नी परे दफ़ाओ नहीं तुझे क्या बताओं मैं? मुझे फुद अपनी पड़ी है मैं तो ये सोच लूँ सरकार ने अगर पूछा कि जुलाइखा पर जिस वक्त ज्याती हो रही थी तू कहा आतिदारो मैं क्या जवाब दूँगी? रब्भा खैर करे तो अंदर चाहरी है मुझे लगता है कि जज़ा सरकार को पता चल गया अब तो वो सिर्फ लड़की को देखकर तस्रीक करना चाहते ऐसा तो ना कहें भाई जी अला उन्हें कैसे चल सकता है पता? मारी की दिवारें तो बोल कर बताने से रही न उन्हें दिवारों नहीं इसके इसके अंदाज ने बताया होगा उन्हें अगर ऐसी बात होती न तो अब तक कचारी लग चुकी होती नमारी तक सुल्तान में तुम मुल्सम बने सर जुकाए उनके सामने खड़े होते हैं ना कि यहां खड़े होकर तो मेरी टांक हैच ने होते हैं इससे बेतर तो यह था कि मैं जचाफरकार के सामने अपने दिल का सारा खुबार निकाल कर रख देता पर नहीं तेरी बेहन ने वास्ते डाल कर मेरी जुबान पर ताले लगा ताक आवास्ता है आप दोनों तो लड़ना बंद करें और जो मुसीबत हमारे साथ पर आगए उससे टालने की को तरकीम सोचे बताओ अपने इस शोहर को जो बकरी का शिकार करके समझता है कि उसने शेर मारके रहे आप दोनों चुप कर जाएं करने दे मुझे कुछ अच्छा है बहुत अच्छा है हम भी तो देखें कि हमारी में क्या सुचना चाहिए क्या करना चाहिए लेकिन जो भी करना है वो जल्दी कर लो ऐसा ना हो कि जचा सरकार वो कर जाएं जिसके बारे मैं सोच सोच कर मेरे चेर दिल बेहनोई का फसीना चुचता है अच्छा है सब्सक्राम चैने जो लेकृष्ध है यह क्भागा है झाल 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 खुचान झाल बार्ण गड़ी लेकी वकील सार्ब से पूछा है कि अभी तक क्यों नहीं आए? सुकार वकील सार्ब मकूही पहुची है बारत लाई ए फॉन पे जाए जाकर दो बहुरानी से पूछ के उलर कि अभी तक कि नहीं आए सुन हुज जाकर यहाश एक बात कान खोल कर सुन ले अगर माड़ी में रहना चाहती है तो कल का वाक्या भूल जा कल तू माड़ी की सीडियों से गिर गई थी तुझे चोटे लगी थी चोटे सरकार ने डॉक्टर बुलवाया था तेरी मरहम पट्टी के लिए और अब इस वक्ट तुझे बुखार है इसलिए सरकार के सामने नहीं जा सकते अब इस वक्ट जाएगी जब बुखार उतर जाएगा और बुखार कब उतरेगा इसका फैसला मैं करूगे समझ गई ना पैरियत मीर मन मारी के अंदर के अलाके में तू कैसे आ गया बैबी गोला सरकार के हुक्म से आ है प्योक्म कैसा है वो सरकार में लड़की को लाने का हुक्म दी है यो वो भी अपने साहत लाने को अच्छ़ा है तू आ गया मैं चाचा सर्कार के पास ही जाने वारी हूँ उन्हें बता दे कि लड़की को तेज बुखार दोक्टर अभी अभी देखकर गया है पेसो बढ़ी एशोधी जैसे ही बुखार उतरे का बाग बढ़ी उसे चाचा सर्कार के सामने हाजिर कर देख जी बुखार झाल वास चीख बोर्ची तेरी चीखोगी आवाज आज मारी की दिवारों में तफन होके रही और कोल सुन्ने बाद ही होगा चुझ सर्कार है यह सर्कार है औरे सर्कार चलेगे हैं शहर कोई सुनने वाला नहीं तुझे जब वो पापस हैंगे तो कहा देंगे भाग गई अपने किसी और यार के साथ जान विगा आंदा तेरे ले रे शुमी रुमान ते उत्ते तेरा ना कढ़े आवे मैं बड़े आई चावान आणदा तेरे ले हरे शुमी रुमान आणदा तेरे ले क्या गाती है तुझ वाँ वाँ दिल खुश कर दिया मज़ा आगया शुकर है सरकार ने पूछ पड़त नहीं की सच के रिये दारा अकर सरकार आज पूछ लेते न तो किसी का कख नहीं रहना था मत कुछ वीरा बड़ी दुआएं की है अच्छा रोटी तो दे दे बड़ी भूट लगी है वो होसला कर देता और ओटी भी सबर कर दोड़ा चाचा मेरी तो भुखी मर गई थी तौबा तौबा लगता था आज किसी के पले कुछ रहे गई नहीं मारी की वेगम को खाना दे दिया चाचा बख्षा और बंद दिखरो ये शोर शरापा पता है अंदर हंगामा हो गया है अगार है उसे कुछ सर्साम नहीं है कि वो चल के हमारे पास आनी सकती है जाज जबर्दस्ती उसका बाज़ो पकड़ के लाव से यह और सुन बहुरानी से कह देदा कि हमारे मामले में मत पोले हमें हमारा काम कर देदा आजा बीबी सरकार बहार मील मंग आया है अब क्या हो गया बड़े सरकार का हुकम है कि लड़की को फॉरान हाजिर किया जाए कि जाए भी टीबीबीबीबी कि अजाए एक अभाए हाँ अब क्या है तुबारा क्यों नाजिल हो गया है लगता है तुने भी मारी के अंदर की रा ही पकड़ लिये अच्छार ने लड़की को फॉर्म पेश करने का हुकम दिया इजाजद मांगने आया थे जी अच्छा और अगर इजाजद ना दूं तो लड़की तो तेरे साथ में नी जाएगा वर्म आया थे करने को दौने में पूर्म पहर क्यों तो 台ल स्व करती है जाएगा जाह पार सी ये ये अजया नाद हो प्रया मांगल झाल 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 झाल